प्रश्न चार, किसी वर्गाकार फूलों की क्यारी की भुजा एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर है। इसके चारों ओर बीस सेंटीमीटर चौड़ी पट्टी खोदकर क्यारी को बढ़ा दिया गया है। इस बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल ज्ञात करें। क्यारी के क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई? तो पहले हम इसका चित्र बना लेते हैं। तो कह रहा है किसी वर्गाकार फूलों की क्यारी की भुजा, देखिए वर्गाकार क्यारी है यानी चारों भुजा क्या है, बराबर है इसमें। तो मान लीजिए कि ये है वर्गाकार क्यारी, ठीक है, इसका नाम देते हैं हम ए बी सी डी। क्या नाम देते हैं? ए बी सी डी। तो ए बी सी डी क्या है? वर्गाकार फूलों की क्यारी है जिसका, जिसकी भुजा है एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर। कितना है? एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर। तो इस क्यारी का, इस वर्गाकार क्यारी का जो भुजा है एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर है। इसके चारों ओर बीस सेंटीमीटर चौड़ी पट्टी खोदकर क्यारी को बढ़ा दिया गया। देखिए इसके चारों ओर, इसके चारों ओर, तो इसके चारों ओर क्या किया गया है? बीस सेंटीमीटर, यानी ये जो ये है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसके चारों ओर बीस सेंटीमीटर चौड़ी पट्टी, देखिए बीस सेंटीमीटर का चौड़ी पट्टी खोदकर क्यारी को बढ़ा दिया गया, यानी ये जो ये है बीस सेंटीमीटर चौड़ा, ठीक है, चारों तरफ इस तरह से। मान लीजिए इसको हम नाम देते हैं पी क्यू आर एस। क्या नाम देते हैं? पी क्यू आर एस, ठीक है। तो इस तरह हम पहले चित्र बना लेंगे। अब कह रहा है इस बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल ज्ञात करें, यानी इस बढ़ी हुई क्यारी, ये जो क्यारी है जो बढ़ गया है उसका क्षेत्रफल। तो हमें किसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है? ये जो बढ़ी हुई क्यारी है, देखिए इसका, ठीक है, इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो ये जो क्यारी जो बढ़ गया है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हम देखिए रंग दे रहे हैं ताकि पता चले किसका क्षेत्रफल निकालना है।
ठीक है, इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है इस बढ़ी हुई क्यारी का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो ये जो वर्गाकार फूलों की क्यारी है ए बी सी डी, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। फिर ये जो बड़ा वाला वर्ग है पी क्यू आर एस, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, यानी पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, ये जो बड़ा वाला वर्ग है। फिर इस वर्ग में से इस वर्ग का क्षेत्रफल को घटा देंगे तो आ जाएगा इस बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल। तो हम लिखेंगे यहाँ पे, तो फिर से चित्र को समझ लेते हैं, ठीक है, क्योंकि चित्र को अगर समझ लिए तो ये हिसाब बन जाएगा। तो यहाँ पे किसी वर्गाकार फूलों की क्यारी की भुजा, तो मान लेते हैं ए बी सी डी क्या है, एक वर्गाकार फूलों की क्यारी है। ए बी सी डी क्या है, एक वर्गाकार फूलों की क्यारी है जिसका भुजा दिया हुआ है एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर। तो वर्ग है यानी चारों भुजा बराबर है, तो ए बी सी डी का क्षेत्रफल हम ज्ञात कर लेंगे सबसे पहले। उसके बाद इसके चारों ओर, यानी ये जो फूलों की क्यारी इसके चारों ओर बीस सेंटीमीटर चौड़ी पट्टी खोदकर क्यारी को बढ़ाया गया है, ठीक है। तो देखिए पहले हम ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं। तो हम लिखेंगे वर्ग, वर्ग A B C D, A B C D का क्षेत्रफल, वर्ग ए बी सी डी। देखिए पहले हम ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे जो कि वर्गाकार फूलों की क्यारी है। तो वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, भुजा का वर्ग। क्या होता है, भुजा का वर्ग, यानी भुजा कितना है, एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर, एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर का वर्ग, इस तरह कर देंगे, एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर का वर्ग। अब यहाँ पे तो एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा एक दशमलव आठ मीटर, तो एक दशमलव आठ मीटर का वर्ग। तो अस्सी सेंटीमीटर को अगर हम मीटर में बदलेंगे तो आ जाएगा दशमलव आठ मीटर, ठीक है। अस्सी सेंटीमीटर बराबर कितना हो जाएगा, दशमलव आठ मीटर, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। तो अस्सी सेंटीमीटर को हम मीटर में बदल देंगे तो आ जाएगा दशमलव आठ, और एक मीटर पहले से यहाँ पे है तो एक दशमलव आठ मीटर हो जाएगा, ठीक है। एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, एक दशमलव आठ मीटर, ठीक है। तो इसको हम पहले मीटर में बदल लेंगे, तो एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा एक दशमलव आठ मीटर। तो एक दशमलव आठ का वर्ग तो कितना हो जाएगा, तो एक दशमलव आठ गुना एक दशमलव आठ कर लेंगे, एक दशमलव आठ गुना एक दशमलव आठ, देखिए दशमलव बाद में लगा लेंगे, ठीक है। तो अठी अठी चौंसठ, आठ छः चौदह और अठारह गुना एक अठारह, चार आठ चार बारह, एक एक दो एक तीन, यानी तीन सौ चौबीस। तो आ गया तीन दशमलव दो चार वर्ग मीटर। तो दशमलव के बाद एक अंक है तो दो बार गुना हो रहा है, इसलिए दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो दो के पहले दशमलव दे देंगे। तो तीन दशमलव दो चार वर्ग मीटर आ गया वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, यानी वर्गाकार फूलों की क्यारी का क्षेत्रफल आ गया तीन दशमलव दो चार वर्ग मीटर। अब लिखेंगे, अब वर्ग P Q R S, P Q R S की भुजा, पी क्यू आर एस की भुजा बराबर, देखिए अब ये जो क्यारी जो खोद करके बढ़ाया गया है उसका बाउंड्री क्या है, पी क्यू आर एस है, इस तरह से बनेगा। तो पी क्यू आर एस का भुजा वर्ग जो है यहाँ पे पी क्यू आर एस, इसका भुजा, तो देखिए ये वर्ग है तो ये भी वर्ग होगा क्योंकि चारों तरफ बीस सेंटीमीटर का चौड़ाई है। तो पी क्यू आर एस का भुजा क्या होगा, अब देखिए एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर है, इसमें बीस सेंटीमीटर इधर जुट जाएगा और बीस सेंटीमीटर इधर जुट गया, यानी चालीस सेंटीमीटर। तो एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर में चालीस सेंटीमीटर को जोड़ देंगे तो कितना होगा, यानी एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर, एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर जोड़ बीस सेंटीमीटर जोड़ बीस सेंटीमीटर, इस तरह। तो एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर जोड़ बीस सेंटीमीटर जोड़ बीस सेंटीमीटर कितना होगा, तो इसको हम निकाल लेते हैं, मीटर में पहले बदल लेंगे। तो एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा एक दशमलव आठ मीटर जोड़ बीस सेंटीमीटर हो जाएगा शून्य दशमलव दो मीटर, बीस सेंटीमीटर हो जाएगा शून्य दशमलव दो मीटर। सौ से भागा देंगे, सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है तो सौ से भागा देते हैं, तो बीस को सौ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा शून्य दशमलव दो, ठीक है। और अस्सी को सौ से भाग देंगे तो दशमलव आठ, यानी शून्य दशमलव आठ, तो एक है तो एक और शून्य दशमलव आठ को जोड़ देंगे तो एक दशमलव आठ मीटर, यानी इसको मीटर में पहले बदल लेना है, ठीक है। एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर हो जाएगा एक दशमलव आठ मीटर, तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ से भागा देते हैं, तो अस्सी को सौ से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव आठ, और एक को जोड़ देंगे शून्य दशमलव आठ में तो हो जाएगा एक दशमलव आठ मीटर। उसी तरह बीस को सौ से भाग देंगे तो शून्य दशमलव दो, बीस को सौ से भाग देंगे तो शून्य दशमलव दो। अब इसको जोड़ लेते हैं तो आठ दो दस, दस दो बारह, हाथ में रहा एक, एक एक दो, देखिए आठ दो दस, दस दो बारह, हाथ में रहा एक, एक एक दो, यानी दो दशमलव दो मीटर। कितना आ गया? दो दशमलव दो मीटर। तो वर्ग पी क्यू आर एस की भुजा कितना हो गया? दो दशमलव दो मीटर। तो चित्र अब समझ लेते हैं एक बार। तो देखिए ये हो गया दो दशमलव दो मीटर, ये पी, ये भुजा जो बड़ा वाला वर्ग है इसका भुजा हो गया दो दशमलव दो मीटर। तो अब हम इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। वर्ग पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे अब। तो लिखेंगे अतः क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, भुजा का वर्ग। तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग। तो भुजा कितना आया? दो दशमलव दो। भुजा कितना आया? दो दशमलव दो। तो दो दशमलव दो का वर्ग कर देंगे तो आ जाएगा। अब दो दशमलव दो गुना दो दशमलव दो कर लेते हैं, यानी बाईस गुना बाईस कर लेते हैं, बाईस गुना बाईस, तो बाईस गुना चौवालीस, बाईस गुना चौवालीस, चार सौ चौरासी, कितना आ गया? चार सौ चौरासी। तो यहाँ पे हो जाएगा चार दशमलव आठ चार, चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर। ठीक है, तो दशमलव के बाद एक अंक है तो दो बार गुना हो रहा है क्योंकि वर्ग है, तो दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, इसीलिए आठ के पहले दशमलव दे देंगे। तो चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर हो गया क्षेत्रफल। किसका क्षेत्रफल आ गया? जो बड़ा वाला वर्ग है पी क्यू आर एस। ठीक है, तो वर्ग पी क्यू आर एस की भुजा हम निकाले थे दो दशमलव दो मीटर, तो इसका क्षेत्रफल आ गया चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर। अब क्या कह रहा है हमें कि इस बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल ज्ञात करें, तो लिखेंगे अतः बढ़ी हुई, बढ़ी हुई क्यारी, बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा। तो देखिए बड़ा वाला वर्ग का क्षेत्रफल कितना आया था? चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर, और जो छोटा वाला वर्ग है उसका क्षेत्रफल आया था तीन दशमलव दो चार, तीन दशमलव दो चार वर्ग मीटर। तो बड़ा वाला वर्ग में से छोटा वाला वर्ग का क्षेत्रफल को घटा देंगे तो आ जाएगा बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल, यानी जितना बढ़ाया गया है क्यारी उसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो घटा लेते हैं, चार में से चार गया शून्य, आठ में से दो गया छः, अब दशमलव देंगे, चार में से तीन गया एक, यानी एक दशमलव छः शून्य वर्ग मीटर। तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल कितना आ गया? एक दशमलव छः शून्य वर्ग मीटर। ठीक है, अब क्यारी के क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है ये भी निकालना है हमें, क्यारी के क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई है। तो देखिए, तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल देखिए निकल चुका है चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर। और तो यहाँ पे देखिए लिखने में थोड़ा सा, यहाँ पे जो वाक्य लिखने में थोड़ा सा गलती हो गया है। तो देखिए बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल आ गया चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर, यानी जो बड़ा वाला वर्ग है पी क्यू आर एस उसी का क्षेत्रफल हम को लिख देंगे बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल कितना हो गया चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर, ठीक है, चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर। तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल आ गया है चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर और क्यारी के क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, कितना वृद्धि हुई है, तो बड़ा वाला जो वर्ग है उसमें से छोटा वाला वर्ग को घटा देंगे, बड़ा वाला वर्ग का क्षेत्रफल में से छोटा वाला वर्ग का क्षेत्रफल को घटाएंगे तो आ जाएगा क्यारी के क्षेत्रफल में जो वृद्धि हुई है, कितना वृद्धि हुई है एक दशमलव छः शून्य वर्ग मीटर, जिसको कि हम लिख सकते हैं एक दशमलव छः वर्ग मीटर, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य को लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो क्यारी के क्षेत्रफल में वृद्धि कितना वृद्धि हुई है, तो बड़ा वाला जो वर्ग है पी क्यू आर एस उसमें से, यानी पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल में से छोटा वाला वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल को घटाएंगे तो आ जाएगा क्यारी के क्षेत्रफल में जितना वृद्धि हुई है। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल देखिए, तो यहाँ पे वर्गाकार फूलों की क्यारी कौन है यहाँ पे ए बी सी डी, फिर 20 सेंटीमीटर चौड़ी पट्टी खोदा गया, तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ये जो बड़ा वाला वर्ग है इसका क्षेत्रफल, तो बड़ा वाला वर्ग का क्षेत्रफल आया था चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर, ठीक है। तो बढ़ी हुई क्यारी का क्षेत्रफल हो गया चार दशमलव आठ चार वर्ग मीटर, यानी ये जो बड़ा वाला वर्ग का क्षेत्रफल। अब कह रहा है कि कितनी वृद्धि हुई, तो बड़ा वाला वर्ग का क्षेत्रफल में से छोटा वाला वर्ग का क्षेत्रफल को घटा देंगे, तो ये जो वृद्धि हुई है ये ज्ञात हो जाएगा जो रंगे हैं। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे।